अगर आप भी अपनी किसी भी फ़ोटो को, किसी भी पिक्चर को इस तरह से एडिट करना चाहते हैं, इस तरह से क्रिएट करना चाहते हैं, तो उसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। यहाँ पे आप इस तरह की पिक्चर को एडिट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी। एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करते हैं आगे की वीडियो में आपको बताऊँगी, तो जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। फ़ोटो को एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में आना है और ये एप्लीकेशन ओपन करनी है। जैसे ही ओपन करते हो कुछ इस तरह से सरफेस नज़र आएगा। ऊपर सर्च का ऑप्शन दिखता है, यहाँ पे आपको टाइप करना है इंडियन। जैसे ही आप टाइप करते हो देख लीजिए यहाँ पे ये आ चुका है। यहाँ पे आपको ये वाले हैशटैग पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो उसके बाद कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे ये फ़ोटो आपको शो हो रही है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली इस फ़ोटो पे क्लिक करना है और सिर्फ एक क्लिक में आप यहाँ पे अपनी फ़ोटो एडिट कर सकते हो। यहाँ पे आप देख लीजिए आपका ये फ़ोटो आ चुका है और नीचे साइड आपके फ़ोन की गैलरी के फ़ोटो शो होंगे। आपको जिस भी फ़ोटो को एडिट करना है अपनी गैलरी से इस फ़ोटो को सेलेक्ट करना है। मान लीजिए हम इस फ़ोटो को एडिट करना चाहते हैं तो हमने इसे सेलेक्ट किया। इसके बाद यहाँ पे आप इसको साइज़ यहाँ पे इसका छोटा बड़ा या मीडियम कर सकते हो, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है। इसके अलावा यहाँ पे आपको रोटेट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप अपनी पिक्चर को रोटेट भी कर सकते हो। जब ये सेटिंग आप अपने अकॉर्डिंग कर लेते हो उसके बाद यहाँ पे आपको ग्रीन एरो मिलता है। ग्रीन एरो पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप ग्रीन एरो पे क्लिक करते हो एक पेज ओपन होता है, आपको एक ऐड शो होगा, ऐड को आपको क्लोज कर देना है। उसके बाद ऊपर देखिए यहाँ पे आपकी पिक्चर रेडी हो रही है। बस कुछ सेकंड आपको लगेंगे और उसके बाद ये पिक्चर आपकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। आगे की वीडियो में बताएंगे कि किस तरह से आप इस पिक्चर को सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे पिक्चर आ चुकी है, ऊपर थ्री डॉट्स मिलते हैं, थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और जैसे ही आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आपको सेव टू डिवाइस का ऑप्शन मिलता है। आपको सेव टू डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और ये फ़ोटो आपकी गैलरी में सेव हो चुकी है। तो इस तरह से आप किसी भी फ़ोटो को इतना अच्छे से एडिट कर सकते हो। बात करते हैं एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर एप्लीकेशन में आना है
और यहाँ पे आपको टाइप करना है फ़ोटो लैब और जैसे ही आप फ़ोटो लैब टाइप करके सर्च करते हो ये एप्लीकेशन आपके सामने आ चुकी है। आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो और उसके बाद इस तरह से फ़ोटो एडिट कर सकते हो।
ये पे अपनी किसी भी फ़ोटो को इस तरह से बना सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसमें दिए गए नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching.